दोस्तों, मिथिला यूनिवर्सिटी के डिग्री पार्ट 3 के एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कैसे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखिए, मैं आप लोगों को इस वीडियो में यही चीज़ बताने वाला हूँ। सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करिए और गूगल सर्च बार में टाइप करिए LNMU info dot in। जैसा आप लोग मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इस प्रकार से टाइप करना है। टाइप करके सर्च करना है। जैसे ही टाइप करके सर्च करेगा तो LNMU info dot in का जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप लोग देख रहे होंगे। आप लोगों को एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करना है। देखिए दोस्तों, एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने को लेकर लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे। यहाँ देखिए, चलती हुई लाइन में ग्रीन कलर में apply for LNMU BA BSc BCom Part 3 examination form 2022 आप लोग दिख रहा होगा। इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप लोगों को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग के जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन मोड में भराए जाएंगे और फॉर्म फिलअप करने के लिए यहाँ पे क्लिक here है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे क्लिक करिएगा तो ऐड आएगा, ऐड को हटा देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आप लोगों को अच्छी बात यह होगी कि अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिएगा। इससे यह होगा कि सही सही आप लोगों का फॉर्म फिलअप होगा। चलिए मैं फिर से इसको ओपन करता हूँ, क्लिक here पे क्लिक करके इसमें आप लोगों को यहाँ पे यूनिवर्सिटी रोल नंबर टाइप करना है। तो मैं एक स्टूडेंट का यूनिवर्सिटी रोल नंबर टाइप कर देता हूँ। इसके बाद करना क्या है, यहाँ पे शो तो नहीं हो रहा है लेकिन इस लाइन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेगा तो यहाँ पे आप लोगों को मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो आप कोई भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, ठीक है। उस पर ओटीपी जाएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो वो इसके बाद फिर नीचे वाले लाइन पे क्लिक करिए, तो मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपके इस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद आप लोगों को आगे वाले लाइन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो इसके बाद यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन करना है। जैसे ही लॉगिन करिएगा तो फॉर्म खुल जाएगा, आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यूनिवर्सिटी रोल नंबर क्या है, कैटेगरी है बीसी। इसके बाद इनके स्टूडेंट का नाम क्या है, उनके पिताजी के नाम क्या है, जेंडर क्या है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ अपना सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे इस वाले इस वाले जो लाइन है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। पहले आप ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा, किस ईयर में आपका जन्म हुआ है। इसके बाद मंथ, इसके बाद डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है अपना मोबाइल नंबर, कोई भी मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा, ईमेल आईडी डालिएगा, परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डिंग एड्रेस यहाँ पे डालिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है अपना आधार नंबर यहाँ पे डालिएगा। इसके बाद आपका ऑनर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और पार्ट 3 में ये जीईएस होता है, जनरल एंड एनवायरमेंटल स्टडीज़, वो सभी के लिए सामान्य होता है। इसके बाद कॉलेज रोल नंबर यहाँ पे टाइप कर देना है। और फी जो कटेंगे आप लोग देख सकते हैं ग्यारह सौ तीस रुपया और प्लस में गेटवे चार्ज कटेगा।
ठीक है। इसके बाद अपना यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है और अपडेट पे क्लिक करना है। तो करने के बाद आपके सामने अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे तीन नोट दिए गए हैं। पहला नोट में कह रहा है कि आवेदन शुल्क वापस नहीं होगा। दूसरा नोट में कह रहा है कि भुगतान के पश्चात यदि राशि आपके खाते से कट जाती है और शुल्क अपडेट नहीं होता है तो दोबारा भुगतान न करें। बहत्तर घंटे बाद शुल्क या तो स्वतः अपडेट हो जाएगा या फिर आपके खाते में वापस चला जाएगा। आप लोग बहत्तर घंटे तक वेट करेंगे अगर अपडेट नहीं होता है तो, ठीक है। नोट तीसरा में देख लीजिए आप लोग कि भुगतान के पश्चात यदि विकल्प पूछा जाए कि सेंड एनीवे या बैक, तो सेंड एनीवे पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे है पे फॉर एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस स्टूडेंट का ग्यारह सौ तीस रुपया कटेंगे जो कि यहाँ पे दिख रहा है। इस पर जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ पे आप लोग याद रखेंगे पेमेंट कटाने के लिए जब जाइएगा तो आप लोग किसी भी पेज को रिफ्रेश नहीं करना है किसी भी हाल में, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को पेमेंट मैं यहाँ पे कटाऊंगा कार्ड से। कार्ड पर जो नाम है वो डालना है। इसके बाद कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और सिक्योरिटी अर्थात सीवीवी डालना है। कार्ड डिटेल भरने के बाद पे पे क्लिक करना है और पेज को रिफ्रेश किसी भी हाल में नहीं करना है। अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी चले जाएंगे। फिलहाल मेरे पास आ चुका है तो मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे सबमिट पे करिएगा, मैं बार बार कहता हूँ कि पेज को रिफ्रेश रिफ्रेश नहीं करना है, ठीक है। जितना समय लगेगा आप लोगों को लेने देना है, ठीक है। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं congratulation your payment is successfully transaction transfer. इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुल जाएगा। आप लोग से पेमेंट रिसीव यहाँ पे मिल रहा है। इसके बाद ऊपर में प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे प्रिंट का ऑप्शन, ठीक है। मोबाइल को मैं यहाँ पे थोड़ा सीधा कर दिया हूँ, रोटेट में प्रिंट नहीं दिखा रहा है। प्रिंट पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही प्रिंट पे क्लिक करिएगा तो आपका जो प्रिंट है वो डाउनलोड हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, ठीक है। रिसिप्ट डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ प्रिंट को। रिसिप्ट मैंने जो पे किए हैं वो डाउनलोड हो चुका है, आप लोग देख रहे होंगे।
रिसिप्ट डाउनलोड के पश्चात आपको होम पे क्लिक करना है।
आप लोगों को करना क्या है, सेम प्रक्रिया को अपनाना है। पहले अपना यूनिवर्सिटी रोल नंबर टाइप करना है, उसके बाद क्लिक करने के बाद अपना मोबाइल नंबर टाइप करिएगा। इसके बाद जो है ओटीपी जो आएगा उस ओटीपी को टाइप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ओटीपी टाइप कर देता हूँ, ओटीपी टाइप कर दिए। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नीचे क्लिक करना है। नीचे क्लिक करने के बाद लॉगिन का ऑप्शन आएगा, लॉगिन कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन आ चुका है कि प्रिंट फॉर्म और इसके बाद है यहाँ पे प्रिंट फी रिसिप्ट। तो फी रिसिप्ट तो मैंने पहले ही डाउनलोड कर लिया है, फॉर्म को प्रिंट करना है तो फॉर्म प्रिंट पे क्लिक करिएगा। इसके बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे आपका फ़ोटो और सिग्नेचर ऑलरेडी अपलोड है। यहाँ पे कुछ साइट में गड़बड़ी के कारण फ़ोटो सिग्नेचर सही से दिखा नहीं रहा है, तो यह नहीं समझ लिया कि हमारा फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं हुआ है। देखिए फ़ोटो अपलोड हुआ है, इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फ़ोटो का सीन दिख रहा है गैलरी का। इसके बाद यहाँ पे भी दिख रहा है अपलोड है, ठीक है। इसीलिए आप लोगों को घबराना नहीं है, ये साइट में गड़बड़ी है तो इसका जिम्मेवारी यूनिवर्सिटी लेंगे। यहाँ पे आप लोगों का सिग्नेचर अपलोड है लेकिन नहीं दिख रहा है, तो इसका जिम्मेवार कौन, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अपना प्रिंट जो है वो डाउनलोड कर लीजिएगा। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।